Hello friends, welcome to our channel advance Excel for advancement. आज हम सीखेंगे Text का Formula, जो मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी और जो मैं आज करंट में वीडियो बना रहा हूँ उसमें काफ़ी गैप आ चुका है। आप कई दिनों से वीडियो नहीं देख पा रहे होगे, बट आज हम स्टार्ट कर रहे हैं दोबारा से चैप्टर जो कि 63 चैप्टर है और Text का Formula है। Text का Formula कहाँ काम आता है? जब आप नंबर्स को Text में कन्वर्ट करते हैं। आप Number को Text में कन्वर्ट करते क्यों हैं वो भी आपको मैं रीज़न बताऊंगा, और Text का Formula हम यूज़ कैसे करते हैं वो भी मैं आपको सिखाऊंगा। बट आपको वीडियो एंड तक देखनी होगी और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को।
स्क्रीन पर डेटा मेंशन है जिसमें नंबर्स वैल्यू यहाँ पर शो हो रखी है। फर्स्ट पार्ट है ये, मैं अभी आपको फर्स्ट पार्ट समझाऊंगा। Second और थर्ड तीन पार्ट है ताकि आपको क्लियरली समझ आ सके। तो Text का Formula स्टार्ट करते हैं। न्यूमेरिक वैल्यू आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे इसको डॉलर में करना है, साथ ही साथ अगला मेरा कंडीशन ये है डॉलर के साथ साथ पर आर भी लगाना है कि मतलब इतने डॉलर पर आर में मेरी अर्निंग हो रही है। तो मुझे यहाँ पर आप सिंपली आप कंट्रोल वन प्रेस करके फॉर्मेट सेल के थ्रू भी जो है आप डॉलर लगा सकते हैं। करेंसी का जो साइन है देख सकते हैं, मैं यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया का लगा रहा हूँ। ओके मैंने करा तो डॉलर आ गया। बट जब मैं इसको यहाँ पर कंट्रोल पेस्ट स्पेशल करूँगा तो देखिए यहाँ पे डॉलर का साइन हट गया। तभी मैं यहाँ अब इसकी जगह मैं यूज़ कर सकता हूँ Text का Formula, क्योंकि वो अगर मैं कहीं और भी पेस्ट स्पेशल करूँगा तो वो मेरा डॉलर का साइन मेरा सेम रहेगा। तो ये Text का Formula स्टार्ट करते हैं। इज इक्वल टू Text मैंने टाइप करा। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर वैल्यू ये मांग रहा है, तो मैंने वैल्यू यहाँ पर पूरी सेलेक्ट कर दी। देन कॉमा आप टाइप करेंगे, देन फॉर्मेट Text. अब आपको इसका फॉर्मेट क्या देना है, तो मैं यहाँ पर पहले डॉलर का साइन दूंगा और फिर मुझे लगाना है हैश। तो हैश मैंने क्यों लगाया, क्योंकि हैश क्या होता है, नंबर्स को रिप्रेजेंट करता है। तो मैंने Number रिप्रेजेंट कर दिया है। और ध्यान रखिएगा ये दोनों इन्वर्टेड कॉमा के अंदर रहेंगे, कोई भी आप फॉर्मेट देंगे वो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर रहेगा। फॉर्मेट Text का जितना भी आपकी वैल्यूज़ होंगी वो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर होनी चाहिए। मैंने टाइप कर दिया है, ब्रैकेट बंद करूंगा और एंटर जैसे ही प्रेस करूंगा तो आप देख सकते हैं इसने 24 दे दिया है। अब इसने 24 क्यों दिया है, क्योंकि मैंने यहाँ पर सिंगल हैश यहाँ पे कर रखा था तो इसने न्यूमेरिक वैल्यू नहीं दी है। अगर मैं इसमें डॉट हैश कर दूंगा तो देखिए 23.5 इसने शो कर दिया है। जस्ट ये सिर्फ इसका ही कमाल है, जो मैं हैश को यहाँ पे खेलता हूँ तो इस उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर ये शो करता है। मैं इसको नीचे ड्रैग कर दूंगा तो आप देख सकते हैं इसने वही सेम Number शो कर दिया। यहाँ पे 1.3 शो कर रहा है क्योंकि मैंने सिंगल हैश लगा रखा है। मैं इसको डबल कर दूंगा तो 1.3 हो गया। तो मैंने सब में यहाँ पर पेस्ट कर दिया तो मेरी करेक्ट वैल्यू यहाँ पर आ गई है। इसी को मैं अब यहाँ पे पेस्ट स्पेशल करूँगा तो आप देख सकते हैं डॉलर का साइन मेरा यहाँ पर कंटिन्यूस है। क्लियर है आपको? Text का Formula यहाँ पे आपको इसलिए काम आता है। अब मैं चाहता हूँ यहाँ पे डॉलर के साथ साथ पर आर का भी यहाँ पे साइन लग जाए, तो सिंपल है, आप Text का Formula लगाइए।
Text में सेम मैं वही करूँगा, रिपीट करूँगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा, अब डॉलर का साइन में लगाऊंगा, hash dot hash hash, inverted comma bracket close. Simple मेरा ये Formula लग चुका है। अब मुझे इसमें करना क्या है, एंड आपने यहाँ पे टाइप करना है। एंड टाइप करने के बाद अब आपको जो ऊपर पर आर का Number जो नाम देना है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। मीन्स एंड जब लगता है, जो भी अब जब हमें किसी Text को जोड़ना हो, किसी दो Text को जोड़ना हो, तब हमारा एंड का Formula वहाँ पे लगता है। तो मैंने बीच में एंड लगा दिया, मैं दूसरा Text टाइप करूँगा फॉर्मूले के अंदर। मैं जैसे कि आपको बताता हूँ, Text आ रहा है तो आपको इन्वर्टेड कॉमा के अंदर टाइप करना है। तो मैंने इन्वर्टेड कॉमा यहाँ पे लगाया, थोड़ा स्पेस मैं दे दूंगा ताकि दोनों के बीच में स्पेस आ जाए। पर आर मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया, इन्वर्टेड कॉमा। जैसे ही मैंने एंटर प्रेस करूँगा तो आप देख सकते हैं 23.5 पर आर मेरा यहाँ पर आ गया है। क्लियर है? मैंने सिंपल इसको एंड के बाद टाइप करा है स्पेस पर आर और इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है, जस्ट because वो Formula के अंदर आ रहा है तो इसलिए मैंने इन्वर्टेड कॉमा के अंदर डाला है। और एंड मैंने इसलिए लगाया, दो Text को मुझे जोड़ना था, एंटर प्रेस करा तो मेरा रिजल्ट आप देख सकते हैं आ गया है। Second पार्ट हम समझते हैं जिसमें Time, Date एंड Time यहाँ पर मेंशन है। तो Text के थ्रू हम Date निकालेंगे, Day निकालेंगे, Month निकालेंगे और Year निकालेंगे। तो सबसे पहले हम Date निकालते हैं। तो Date निकालने के लिए Formula वही Text का हम यूज़ करेंगे। Text मैंने टाइप करा, अब वैल्यू मैंने सेलेक्ट कर दी है, कॉमा। अब फॉर्मेट Text मुझे सेलेक्ट करना है, तो इसका Date का फॉर्मेट जो भी आप रखना चाहें, सपोज that मैं Year पहले रखना चाहता हूँ, Year मैंने टाइप करा, dash month dash date, clear है, इन्वर्टेड कॉमा एंटर। तो आप देख सकते हैं उसके अकॉर्डिंग ही मेरे यहाँ पर Date आ गई है। क्लियर है? तो Text का Formula आप यहाँ यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसके अकॉर्डिंग Day निकालूंगा। Day मीन्स जो अभी सपोज that आप देख सकते हैं यहाँ पर आ रहा है 20, तो 20 किस Day में आ रहा है, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. इस अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर Day यहाँ पे मेंशन करूँगा, इज इक्वल टू Text मैंने टाइप करा, यहाँ पर मैंने वैल्यू सेलेक्ट कर ली, देन कॉमा। अब फॉर्मेट Text में मैं क्या करूँगा, इन्वर्टेड कॉमा Day आपने तीन बार डी टाइप करना है, डी डी डी, तो मैंने डी बार तीन बार डी टाइप कर दिया, इन्वर्टेड कॉमा प्रेस करा, देन ब्रैकेट क्लोज एंटर। तो आप देख सकते हैं 20 तारीख को संडे है और यहाँ पर संडे ही शो हो रहा है। क्लियर है? तो मैंने इसको नीचे पेस्ट करूँगा तो मेरा यहाँ पे संडे आ गया। दोस्तों यहाँ पे गलती हो गई कि यहाँ पे 18 आ रहा था, तो इसलिए 18 के अकॉर्डिंग संडे दिया। 20 जो था वो Year है, बट 18 के अकॉर्डिंग ही संडे दिया हुआ है। क्लियर है? अब इसके अकॉर्डिंग ही मैं Month निकाल दूंगा, इज इक्वल टू Text मैंने टाइप किया, मैंने Date एंड Time सेलेक्ट करा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा। अब मुझे Month यहाँ पे टाइप करना है, तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा एम एम एम। तो आप देख सकते हैं inverted comma bracket close, तो आंसर मेरा आ गया Month. तो Month की शॉर्टकट, शॉर्ट फॉर्म आई है, तो मैं अगर इसको पूरी न, पूरा नाम लेना चाहूँ तो इसको एक बार और एम प्रेस कर दीजिए, तो आप देख सकते हैं अक्टूबर यहाँ पर पूरा आ गया है। क्लियर है। अब Year भी ऐसी सेम निकालेंगे। Text मैंने टाइप करा, डेट एंड Time मैंने सेलेक्ट कर लिया, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा Year मैंने डबल वाई लिख दिया, इन्वर्टेड कॉमा एंटर। तो आप देख सकते हैं Year मेरा आ गया है। अगर मैं इसको एक और बार ई प्रेस कर दूंगा तो 2020 मेरा पूरा आ गया है। क्लियर है Second पार्ट। अब मैं थर्ड पार्ट पे आता हूँ। थर्ड पार्ट में आता है मेरा डेट और Time में मेरे को Time, आवर, मिनट, Second निकालने हैं। तो Time का मेरा क्या रहेगा, is equal to text, value मैंने सेलेक्ट करी, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा। अब मुझे यहाँ पर Time का जो फॉर्मेट होता है वो देना है। सबसे पहले आता है आर, फिर आता है बीच में कॉलन, फिर आता है मेरा मिनट, फिर आता है कॉलन, फिर आता है second, inverted comma bracket close enter. तो आप देख सकते हैं मेरा Time यहाँ पर अलग हो चुका है, 9:22 मेरे यहाँ Time था वो यहाँ पर आ चुका है। अब मैं चाहता हूँ सिर्फ मेरा आर निकले, तो आर के लिए मैं यहाँ पे सिंपल वही Formula यूज़ करूँगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा, सिर्फ आर यहाँ पर मेंशन करूँगा, इन्वर्टेड कॉमा बंद। तो आप देख सकते हैं सिंपल मेरा आर आ गया। ऐसे मिनट के लिए मैं करूँगा, मिनट के लिए मैंने टाइप करा, इन्वर्टेड कॉमा में मिनट मैंने यहाँ पे लिख दिया, एंटर। क्लियर है। ऐसी सेकंड्स के लिए करेंगे, सेकंड्स के लिए मैंने यहाँ पर टाइप करा text, date and time select कर लिया, कॉमा सेकंड्स दो बार टाइप करा, इन्वर्टेड कॉमा एंटर। तो क्लियर है आपके सेकंड्स आ गए ज़ीरो, क्योंकि इसमें ज़ीरो सेकंड्स है तो इसलिए मेरा आंसर ज़ीरो है। क्लियर है आपको Formula. अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। So thank you so much.